ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानने वाले हैं ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा तिथि के व्रत के बारे में। पूर्णिमा की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और जो भक्त पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं उन्हें व्रत कब धारण करना है, पूर्णिमा के स्नान दान का शुभ मुहूर्त क्या है, भगवान सत्यनारायण की कथा कब करनी चाहिए, संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देख लीजिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि ये एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूर ही किया कीजिए। दोस्तों, ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा का शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व बताया गया है। इस दिन वट पूर्णिमा का व्रत भी धारण किया जाता है। जैसे कि कई स्थानों पर अमावस्या तिथि के दिन वट सावित्री का व्रत किया जाता है, उसी प्रकार से कई क्षेत्र ऐसे भी हैं जहां पर ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा तिथि के दिन वट सावित्री का व्रत रखा जाता है। पूर्णिमा तिथि के दिन व्रत धारण करने से, पूजा पाठ करने से, मंत्रों का जप करने से या फिर कोई भी विशेष उपाय करने से सभी प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं, क्योंकि पूर्णिमा अर्थात मन की समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाली तिथि। इस दिन भगवान लक्ष्मी और नारायण की आराधना की जाती है, भगवान सत्यनारायण की कथा सुनी जाती है और पूर्णिमा तिथि की शाम को संध्या काल में जब चंद्रमा उदित होते हैं तो सोलह कलाओं से युक्त चंद्रमा को दर्शन करके और उन्हें अर्घ्य दिया जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि चंद्रमा को दूध से अर्घ्य देने से समस्त प्रकार के सुख, सौभाग्य, संपत्ति, समृद्धि और मानसिक और शारीरिक सुख प्राप्त हो जाते हैं। इसलिए अगर आप व्रत नहीं भी धारण करते हैं, मतलब करते हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप किसी भी कारणवश व्रत नहीं कर पाते हैं पूर्णिमा का, तब भी आपको चंद्रमा को दूध से अर्घ्य जरूर देना चाहिए। पूर्णिमा तिथि के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का बहुत महत्व है। तो गंगा नदी, नर्मदा या कोई भी पवित्र नदी अगर आपके घर के आसपास है, आप जा पाते हैं तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है। आप जाकर स्वयं से गंगा नदी में स्नान कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आप कहीं दूर रहते हैं, गंगा इत्यादि नदियां आपके घर के आसपास नहीं हैं, तो ऐसी अवस्था में गंगा जल मिश्रित जल से आप स्नान कर सकते हैं। कोई भी पवित्र नदी का जल मिलाकर फिर उसी जल से माँ गंगा का ध्यान करते हुए स्नान कर सकते हैं। इसके बाद भगवान सूर्यदेव को जल देने के बाद अपने घर के मंदिर में विधि विधान से भगवान श्री हरिविष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा कीजिए। और अगर आप पूर्णिमा का व्रत करते हैं तो अपने हाथ में जल और पुष्प लेकर व्रत का संकल्प ले लीजिए कि आज आप पूर्णिमा का व्रत धारण करेंगे। इसके बाद श्री लक्ष्मी नारायण की आराधना करके श्री सत्यनारायण की कथा का पाठ आप कर सकते हैं। भगवान सत्यनारायण की कथा आप चाहें तो सुबह भी कर सकते हैं, शाम को भी कर सकते हैं और अभिजीत मुहूर्त का जो समय होता है उस समय में भी आप पूर्णिमा तिथि के दिन पीपल की पूजा करने से समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं, क्योंकि पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी का वास माना जाता है पीपल के वृक्ष में।
इसलिए पीपल की पूजा करके हम जो भी कामना करते हैं, हमारी वो कामना निश्चित ही पूर्ण होती है। तो पूरे श्रद्धा भाव से पीपल की पूजा जरूर कर लीजिएगा। इसके लिए एक पात्र लेना है आपको, कोई सा भी पात्र ले सकते हैं, बस तांबे का नहीं होना चाहिए। उस पात्र में आपको थोड़ा सा कच्चा दूध लेना है, फिर जल से उसे भर दीजिए, थोड़ा गंगा जल डाल दीजिए। अब इसी पात्र में आपको थोड़ा सा शक्कर या फिर शहद डालकर मीठा करना है और इस जल को पीपल की जड़ में ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप करते हुए अर्पित करना है। फिर धूप, दीप, अक्षत, पुष्प इत्यादि सभी चीज़ें आपको पीपल की जड़ में अर्पित करना है। इसके बाद अपने मन की जो भी कामना हो पीपल देवता को, पीपल के वृक्ष को प्रणाम करके वहाँ पर आपको ज़रूर कहना चाहिए। पीपल के वृक्ष में सभी देवी देवताओं का वास माना जाता है और हमारे पितरों की पुण्य आत्माएं भी पीपल में ही वास करती हैं। इसलिए जब हम पीपल की पूजा करते हैं तो सबकी कृपा हमें प्राप्त हो जाती है और हमारी जो भी कामना होती है निश्चित ही वो पूर्ण हो जाती है। और पूर्णिमा तिथि के दिन पीपल के साथ तुलसी की पूजा करना भी श्रेष्ठ माना जाता है। तुलसी की जड़ में थोड़ा सा कच्चा दूध अर्पित करके और धूप, दीप, अक्षत, पुष्प अर्पित करके तुलसी की पूजा कर लीजिए, तुलसी की परिक्रमा कर लीजिए और फिर तुलसी के जड़ से थोड़ी सी मिट्टी लेकर और अपने मस्तक पर लगाएं। इससे माँ तुलसी के साथ भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा भी हमें प्राप्त होती है। शाम के समय पीपल में और तुलसी में दोनों स्थानों पर आपको दीपदान जरूर करना चाहिए। घर के आसपास कोई भी मंदिर हो तो वहाँ जाकर आपको शिवलिंग है तो शिवलिंग का अभिषेक कर लीजिए, नहीं तो माता रानी का मंदिर हो, बजरंग बली का मंदिर हो तो दर्शन करके दीपदान करके और उनसे क्षमा प्रार्थना करें, अपने मन की कामना कहें, अपनी समस्याएं कहें तो निश्चित ही आपकी समस्याएं दूर होती हैं। और कामना चाहे कोई भी हो, पूर्णिमा तिथि के दिन आराधना करने से आपकी कामना भी पूर्ण हो जाती है। अब बात करें कि ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा तिथि कब है, तो देखिए 21 जून को पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ हो रहा है सुबह सात बजकर बत्तीस मिनट पर और समाप्त होगी 22 जून को सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट पर। पूर्णिमा के व्रत में चंद्रमा का विशेष महत्व होता है। जिस दिन पूर्णिमा तिथि का चंद्रमा हमें प्राप्त होता है उसी दिन पूर्णिमा का व्रत रखा जाता है। तो पूर्णिमा तिथि का चंद्रमा हमें प्राप्त होगा 21 जून को, यानी कि शुक्रवार के दिन। इसलिए 21 जून 2024 को पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करेंगे। और 22 जून को सूर्योदय काल में हमें पूर्णिमा प्राप्त हो रही है, तो स्नान दान के लिए 22 जून की पूर्णिमा यानी कि शनिवार की पूर्णिमा श्रेष्ठ मानी जाएगी। जो भक्त वट सावित्री पूर्णिमा का व्रत धारण करते हैं तो 21 जून को ही वट सावित्री का व्रत भी रखा जाएगा। 21 जून को सूर्योदय काल का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट पर और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम को सात बजकर ग्यारह मिनट पर। 21 जून को अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर में 12 बजे से दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट तक। इस दिन अमृत काल का समय है सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट से ग्यारह बजकर तीन मिनट तक। और जो भक्त पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं वे ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते हैं। तो 21 जून को ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह चार बजकर तीन मिनट से चार बजकर तिरालीस मिनट तक। और इस दिन राहु काल का समय है सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट से बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक। राहु काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और अभिजीत मुहूर्त में आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं, अमृत काल में भी कोई शुभ कार्य कर सकते हैं। जो भक्त पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं उनके लिए आवश्यक होता है चंद्रमा के दर्शन करना। तो चंद्रोदय काल का समय रहेगा 21 जून को शाम को सात बजकर चार मिनट पर। और 22 जून को स्नान दान की पूर्णिमा है, तो आपको ध्यान रखना है सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट पर पूर्णिमा तिथि समाप्त हो जाएगी। ऐसे में आपको सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट से पहले स्नान, दान और पूजा इत्यादि कार्य कर लेना है। अब बात करें 22 जून के शुभ मुहूर्त के बारे में, तो देखिए 22 जून को सूर्योदय काल का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट पर और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम को सात बजकर ग्यारह मिनट पर। 22 जून को राहु काल का समय सुबह नौ बजकर सात मिनट से सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहने वाला है। तो इस समय में आपको दान नहीं करना है या कोई भी शुभ कार्य नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और 22 जून को अभिजीत मुहूर्त रहेगा दोपहर बारह बजकर दो मिनट से बारह बजकर पचपन मिनट तक। इस समय में आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। और 22 जून को ब्रह्म मुहूर्त का समय है सुबह चार बजकर तीन मिनट से चार बजकर तिरालीस मिनट तक। तो प्रयास कीजिए कि आप स्नान, दान ये सभी कार्य ब्रह्म मुहूर्त में कर लें या फिर सूर्योदय होने से पहले कर लें। मान लीजिए आप थोड़ी देर से करते हैं तो भी छः बजकर सैंतीस मिनट से पहले करने का प्रयास जरूर कीजिए। तो एक बार फिर से समझ लीजिए, दो दिन की पूर्णिमा है इस बार, 21 जून और 22 जून। जो भक्त पूर्णिमा का व्रत करते हैं 21 जून को व्रत करेंगे। भगवान सत्यनारायण की कथा भी 21 जून को ही की जाएगी। इसके साथ ही आप चाहें तो पीपल की पूजा भी 21 जून को कर सकते हैं। वैसे पीपल की पूजा आप चाहें तो 22 जून को भी कर सकते हैं, लेकिन छः बजकर सैंतीस मिनट से पहले कर लीजिएगा। और पूर्णिमा का जो दीपदान होता है किसी मंदिर में या फिर किसी वृक्ष के नीचे या फिर कहीं पर भी जो आप दीपदान करते हैं पूर्णिमा के निमित्त, वो आप करेंगे 21 जून 2024 को, यानी कि शुक्रवार के दिन। तो दोस्तों ये है आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।